हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टो एम्डिपियस स्टेइंग अट होम स्टेडी प्रोग्राम दिस इस दी लेक्चर ओफ सिख्थ क्लास ओफ मैथ सब्जेक्ट एंड टुडे भी कंटिन्यू अवर थार्ड चैप्टर एंड चैप्टर नेम इस फैक्टर एंड मल्टिपल्स क्योंकि इससे हमें पता चल जाता है कि जो हमें नंबर दिया हुआ वो किस नंबर पर डिवाइड होगा तू पर डिवाइड होगा थ्री पर डिवाइड होगा फोर पर डिवाइड होगा किस नंबर पर वो डिवाइड होगा वो हमें ये डिविजिबिल्टी रूल सी look at the digits at in the once place once के सबसे पहला rule क्या होगा हमारा जो number दिया हुआ हम उसके once के place का digit चेक करेंगे any number that ends with 0, 2, 4, 6, 8 is a divisible by 2 कोई भी number जो हमें दिया हुआ उसके अगर once के place पर क्या digit हो 0, 2, 4, 6, 8 इन में से कोई भी एक digit हो तो वो number क्या है 2 पर divide हो जाएगा जैसे हमने यहां पर number लिख दिया 4, 7, 6, 8, 9, 4 इतना बड़ा number लिख दिया हमने तो सबसे पहले rule क्या है हम क्या है इसके once के place का digit चेक करेंगे once के place पर क्या है 4 है तो हमें पता चल जाएगा कि यह 2 पर divide होगा तो यही बोला था ना हमने if any number that ends with 0, 2, 4 4 बोला था ना यहां पर भी 4 है once के place पर तो यह number क्या है 2 पर divide हो जाएगा second इसमें क्या है दिया है any number that ends with 0 और 5 is divisible by 5 अगर once के place पर 0 और 5 हो तो वो किस से divide हो जाएगा वो 5 से divide हो जाएगा जैसे हमने number लिखा 4, 6, 7, 8, 5 once के place पर क्या है 5 है तो यह number क्या है 5 पर divide हो जाएगा अगर एक पीछे और 0 और लिख दिया हमने तो यह once के place पर क्या है 0 तो यह भी 5 पर divide हो जाएगा और यह two पर भी divide हो जाएगा क्योंकि two के rule में भी यही बोला था हमने अगर once के place पर 0 हो तो वो two पर divide हो जाता है तो यह two पर भी divide हो जाएगा और five पर भी divide हो जाएगा और लास्ट में देखो any number that ends with 0 is divisible by 10 अगर once के place पर 0 हो तो वो क्या है 10 पर भी divide हो जाएगा तो यह number है यह 10 पर भी divide हो जाएगा तो यह था हमारा first rule जो सबसे पहले हमने क्या करना उसका once के place का digit चेक करना है उससे हमें पता चल जाएगा कि वो two पर divide होगा five पर divide होगा या ten पर divide होगा तीनों में से किसी पर divide हो रहा है या नहीं हो रहा है यह था हमारा first rule second rule देखो second box में check the digit sum हमने क्या करना है digit जो number दिया हो उसके जो digit हैं उनको add कर लेना है add करने के बाद if the sum of the digits of a number is divisible by 3 then the number is divisible by 3 जो number है उसके digit का sum अगर three पर divide हो रहा है तो वो number भी क्या है three पर divide हो जाएगा जैसे हमने एक number ले लिया यहां पर one eight eight four यह number लिख लिया हमने इसके digit का sum करो कितना होगा eight plus one nine nine में eight plus करने है seventeen seventeen में four plus किये twenty one जब हमने इनके digit को plus किया तो twenty one आया हमारे पास twenty one three पर divide होता है हाण three पर divide होता है seven three जा twenty one होता है तो यह number भी क्या है three पर divide हो जाएगा तो सबसे पहले उनके digit को हम add कर लेंगे अगर वो add किया हुआ sum है जो हमारे पास वो 3 पर divide हो रहा है तो वो number भी 3 पर divide हो जाएगा second देखो any even number that is divisible by 3 is also divisible by 6 कोई भी even number क्या है अगर 3 पर divide हो रहा है तो वो क्या है 6 पर भी divide हो जाएगा हमने पहले number क्या लिया था 1 8 84 यह लिया था न क्योंकि इसका जब हम इनको add किया था तो 21 बना था हमारे पास dessert को add किया था न 21 बना तो यह क्या था 3 पर divide हो रहा था तो यह last में क्या था even number है न यह 4 आ रहा है last में तो यह 1884 यह 6 पर भी divide होगा क्योंकि ये even number है divide करके देखो 6 पर दुबारा divide करते हैं 1 8 8 4 6 पर हमने divide किया 6 3 0 18 18 लिख दिया हमने उपर से 8 नीचे आया 6 1 0 6 6 आ गया 2 और उपर से 4 लिया 6 4 जा 24 divide हो गया न तो ये क्या है 6 पर भी divide हो जाएगा अगर वो even number है लेकिन अगर odd number है 3 पर divide हो रहा है फिर वो divide नहीं होगा जैसे हमने एक example और लिए यहाँ पर 1 2 2 1 इनके जब digit को add किया तो sum कितना है 2 प्लस 2 4 6 6 आया ये 3 पर divide हो रहा है लेकिन ये 6 पर divide नहीं होगा क्योंकि ये क्या है एक odd number है 1 2 2 1 6 पर divide करके देखो इसको 6 2 जा 12 12 आगे यहाँ पर उपर से 2 नीचे आया 0 1 भी आगे नीचे 6 3,018 तो पीछे remainder कितना रह गया 3 रह गया नहीं divide हो रहा ना क्योंकि ये और number था अगर even होता तो ये 6 पर divide हो जाता और third rule देखो इसमें If the sum of the digits of a number is divisible by 9 Then the number is divisible by 9 अगर उनका sum क्या जो वो 9 पर divide हो रहा है तो वो number भी क्या है 9 पर divide हो जाएगा जैसे हमने number लिखा यहां पर 2,0 8,8 एक number लिख लिए हमने इनको add करो 8,8,16 और 2,18 18 आगे ना add करके 18,9 पर divide हो रहा है Yes हो रहा है 9,2018 होता है 9,2018 होता है तो ये number भी क्या है 9 पर divide हो जाएगा divide करके देखो यहां पर 9 पर divide किया 9,2018 18,2 के नीचे आया 8,9,3 जा 27 27,1 और उपर से 8 नीचे आया 9,2 जा 18 divide हो गया ना अगर sum 9 पर divide हो रहा है तो वो number भी 9 पर divide हो जाएगा और 6 के लिए क्या rule था अगर even number है वो even number है 3 पर divide हो रहा है तो वो number भी 6 पर divide हो जाएगा अब third box में read करना है हमने look at the number format number जो लिखा हुआ है हमारे पास उसका क्या format है उसको चेक करना है हमने if the number format by the last two digits of a number is divisible by 4 then the number is divisible by 4 हमें जो number दिया हुआ है उसके last two digits अगर 4 पर divide हो रहे है तो वो number भी 4 पर divide हो जाएगा जैसे हमने number लिखा 2,1,84 इसके last two digits 84 बनते हैं ना कि यह 4 पर divide हो जाएगे अगर टू डिजट फोर पर डिवाइड हो रहा है तो वह नमबर भी फोर पर डिवाइड हो रहा था लेकिन अगर थ्री डिजट इसमें क्या लिख्या अगर थ्री डिजट लास्ट ले थ्री डिजट एट पर डिवाइड हो रहे है तो वह नमबर भी क्या है एट पर डिवाइ 408 यह नंब्र लिख लिया हमने क्या लासटले 3D जेक करने है कि वह 8 पर Divide होरहे है या नहीं होरहे 408 को 8 पर Divide किया हमने 85 40 होता है 8108 डिवाइड हो गया न तो यह नंब्र भी क्या है 8 पर Divide हो जाएगा अगर 2D जेक करनेاج। फॉर पर Divide हो वो number भी 4 पर डिवाइड हो जाएगा और 8 के लिए rule क्या है अगर lastly 3 digit 8 पर डिवाइड हो रहे हैं तो वो number भी 8 पर डिवाइड हो जाएगा अब last box में चेक करो difference of the numbers format 11 के लिए क्या rule है वो rule देखो number is divisible by 11 if the difference between the sum of its odd digits and the sum of its digits at even places is either zero or a multiple of 11 अगर सबसे पहले इस rule में क्या करने हैं जो odd places पर डिवाइड है उनको अलग से अड़ कर लेना है और जो even places पर digit है उनको अलग से अड़ कर लेना है उन दोनों का difference अगर zero है यह 11 से डिवाइड हो रहा है तो वो number भी क्या है 11 पर डिवाइड हो जाएगा जैसे हमें एक example लेते हैं जैसे यहां पर 90728 सबसे पहले हम और डिजर्ट चेक करेंगे 879 879 है इनको तिनों को प्लास किया 9 10 16 16 में 8 प्लास किया 24 24 आ गया और even पर क्या है एक तो 0 एक 2 है minus 2 is equal to 22 बन गया 22 बन गया यह 22 11 पर डिवाइड हो रहा है yes हो रहा है 11 20 22 होता है तो यह number भी क्या है 11 पर डिवाइड हो जाएगा इसमें सबसे पहले क्या है हमने जो odd number के डिजर्ट है उनको एड़ कर लेना है 9 7 8 इन तिनों को एड़ किया कितना है 24 फिर जो even डिजर्ट है उनको even के place पर नहीं ऐसा नहीं कि odd number जो पहले odd के place पर है उनको add करना है फिर जो even के place पर है उनको add करना है फिर हमने 0 प्लस 2 किया 2 इसको minus करके अगर 0 आ रहा है जा कोई ऐसा number आ रहा है जो 11 पर divide हो जाए तो वो number भी क्या है 11 पर divide हो जाएगा तो नीचे हमें कुछ examples दी होई है जैसे पहले चार्ट में क्या है यहां पर divisible by 2, 5 and 10 जो हमें यह two numbers दी हो हैं देखना है कि यह 2 पर divide हो रहे हैं या 5 पर या 10 पर divisible by 2, 5, 10 26 है 2 पर divide हो रहा है yes हो रहा है क्यों क्योंकि once के place पर क्या है 6 है हमने क्या बोला था 0, 2, 4, 6, 8 हो तो वो क्या है 2 पर divide हो जाएगा हो रहा है 5 पर divide हो रहा है नहीं हो रहा है क्योंकि 5 के लिए rule क्या था अगर once के place पर 0 और 5 हो तो इसके 1s के place पर तो 6 है तो ये divide नहीं हो रहा 10 पर divide हो रहा है नहीं हो रहा क्योंकि 1s के place पर 6 है 10 के लिए क्या चाहिए 1s के place पर 0 तो ये तो हो गया अब 50 देखो 52 पर divide हो रहा है yes हो रहा है क्योंकि 1s के place पर 0 है 5 पर भी divide हो रहा है 1s के place पर 0 है क्योंकि 5 का rule क्या था? 0 और 5 और 1s के place पर 10 पर भी divide हो रहा है क्योंकि 1s के place पर 0 है यही rule था 10 का भी अब divisible by 3 and 9 2nd chart में देखो 3 and 9 के लिए हमें 2 numbers दियो है 63 and 84 63 का पहले हमने sum किया sum of the digits 6 plus 3 कितना हुआ? 9 3 पर divide हो रहा है? 9 9 x 9 अब 84 देखो 84 के digit का sum किया हमने 8 plus 4 कितने होते है? तो 12 किया है? 3 पर divide हो रहा है 4, 3 जा कितना होता है? 12 होता है और 9 पर divide होता है? 9 के table में 12 कहा हीं पर आता ही نہیں है हाना तो यहाँ पे हमने cross कर दिया और third divisible by 11 third क्या है divisible by 11 हमें एक number दिया है जो हमने पहले भी example में किया था वो ही number यहाँ पे है 90278 sum of the digits in the odd place पहले क्या है जो odd places पर digit है उनका sum करेंगे odd places पर क्या है 8, 7 and 9 तीनों को plus किया 24 आ गया sum of the digits in the even place even places पर यह digit है 0 plus 2, 2 अब दोनों को difference लिया दोनों का 24 minus 2 is equal to 22 तो यह 22 है जो 11 पर divide हो रहा है 11, 2 हो 22 होता है therefore the number 90,728 is also divisible by 11 तो यह number भी क्या है 11 पर divide हो जाएगा तो आज हमने क्या है divisibility rules के बारे में सीखा so thank you to our students do में आएउ Jewish आएजय करें Thats कlles से दोड़े के बारे में संद羅 हो जाएब prova